और मेरा आपसे एक आगर और भी है। आजकल आप देख रहे हैं लोकल के लिए वोकल, वोकल फॉर लोकल, इसके साथ ही लोकल फॉर दिवाली इसके मंत्र को इसकी गुंज चारों तरब अब सुनाई देने लगी है। मेरा बनारस के लोगों से भी और देशवासियों से भी मेरा कहना है लोकल फॉर दिवाली को खुब प्रमोट करें, खुब प्रचार करें। हर एक व्यक्ति जब गर्व के साथ लोकल सामान खड़ी देगा, लोकल की चर्चा करेगा, लोकल प्रोड़क का गवरव करेगा, नए नए लोगों तक ये बात पहुँचाएगा, कि हमारे लोकल प्रोड़क कितने अच्छे हैं, कितने शांदार है, किस तरह हमारी पहचान है, तो ये बातें दूर दूर तक जाएगी, इससे स्थानिय पहचान तो मजबुत होगी ही, जो लोग इन सामानों को बनाते हैं, उनकी दिवाली भी और रोशन हो जाएगी, इसलिए मैं देश वाचियों को दिवाली की पुर्व बार बार आग्रह करता हूँ, कि हम लोकल के लिए आग्रही बने हैं, हर कोई भोकल बने लोकल के लिए, दिवाली बनाएं लोकल के साथ, आप देखिए, पूरी अर्थ बवस्ता में एक नई चेतना आजाएगी, नई जान आजाएगी, वो चीजें जिसमें मेरे देश वासी के पसीने की महक हो, जो चीजें मेरे देश के नवजवानों की बुद्धी शक्ति का परिचायक हो, वो चीजें जो मेरे देश के अनेक परिवारों को नए उमंग और उत्सा के साथ नए संकल पर ले करके, अपने कारे का विस्तार करने की ताकत देती है, उन सब के लिए, एक हिंदुस्तानी के नापे, मेरे देश वासियों के प्रति मेरा कर्तब्य बनता है, मेरे देश की हर चीज के लिए, मेरा कमिट्मेंट बनता है, आईए, इसी भावना के साथ, लोकल के लिए वोकल बने, दिवाली लोकल से बनाए, और सिरफ दिये नहीं, बनना कुछ लोकों को द्रड़कता है, लोकल मतलब दिया ले लो, नहीं भाई, हर चीज, हर चीज, कोई ऐसी चीज हो, जो बिलकुर हमारे देश में बनना संभवी नहीं है, हम जुरूर बाहर से लेना पड़ेगा, मैं ये भी नहीं कहूँगा, कि आपके घर में बाहर से कोई चीज पहले लाई हुई है, उसको फैंक दो, गंगा जी में बहाद हो, जी नहीं, मैं ऐसे नहीं कहता है, मैं इतना ही चाहता हूँ, मेरे देश के लोग जो पसीना वहा रहे हैं, मेरे देश के नौजवान, जो अपने बुद्धी, शक्ती, सामर्थ से कुछनो कुछ नए करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी उंगली पकड़ना हम सब का दाईत्व बनता है, उनका हाथ भरा हुआ एक नया पूरा वर्ग तयार हो जाएगा, जो हिंदुस्तान को नई उंचाईयों पर ले जाने के लिए एक नई शक्ती के रुप में जूड़ जाएगा, और इसलिए मैं आज फिर से एक बार मेरे काशी वासियों से जब बात कर रहा हूं, तब दिवाली की शु लेकिन मैंने मेरे लिए न कभी मांगा है, न मुझे कुछ जरूरत रहे, ऐसा आपने कुछ बाकी है नहीं रखा है, लेकिन मैं काशी के हर प्रोडक के लिए, काशी में निर्मान होने वाली हर चीज के लिए, गीद गाता हूं, गवरव करता हूं, घर-गर बात पहुंचान लाइक और शेर भी करें और हमारे चैनल एशानेट न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें और इसके नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं